नमस्कार, स्वागत है आपका Sansad TV पर। मैं हूं मनोज वर्मा और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Mudda AapKa। आज हम बात करेंगे जनमत और सियासत की, क्योंकि मुद्दा बिहार की सियासत का है। दरअसल बिहार की सियासत में पिछले तीन चार दिनों से काफी कुछ चल रहा था, काफी कुछ चर्चा में था और पिछले तीन चार घंटों में वो चर्चा, वो कयास सच साबित हुए। बीजेपी और जेडीयू की राहें जुदा हो गईं। सियासत का गणित अपने आप में एक अलग ही कहानी रचता गढ़ता है। कहते हैं सियासत में कभी दो और दो मिलकर चार नहीं होते। सियासत जैसी दिखती है वैसी होती नहीं है। सियासत और सत्ता में कब दोस्त दुश्मन और दुश्मन दोस्त बन जाएं कहा नहीं जा सकता। दो हज़ार बीस के विधानसभा चुनाव में बीजेपी जेडीयू ने मिलकर चुनाव लड़ा, बीजेपी बड़ी पार्टी बनी, cm nitish kumar बने। दो हज़ार पंद्रह विधानसभा चुनाव में भी यही हुआ था। आरजेडी को ज़्यादा सीटें मिली थीं, लेकिन cm nitish kumar बने। पिछले दोनों विधानसभा चुनाव में nitish kumar ने बीच में ही अपने साथी बदल लिए। दो हज़ार दस के विधानसभा चुनाव के बाद से अब तक हर बार nitish kumar कार्यकाल के बीच में ही इस्तीफा देते रहे हैं और दोबारा मुख्यमंत्री पद की शपथ लेते रहे हैं। ऐसे में सवाल उठ रहा है कि क्या जनता के मत का क्या होगा, क्योंकि जनता ने जिस गठबंधन को मौका दिया था वो आज टूट गया। ये ना पहली बार हुआ है और ना आखिरी बार, लेकिन सवाल बरकरार है कि जनता ने जिस गठबंधन को वोट दिया था वो तो अब बचा नहीं। बीजेपी कह रही है कि nitish kumar ने जनमत के साथ खिलवाड़ किया है। आज कार्यक्रम में इसी मुद्दे पर बात करेंगे। कुछ सवाल आपके सामने हैं। बिहार में क्यों टूटा जेडीयू बीजेपी का गठबंधन? क्यों बीजेपी जेडीयू गठबंधन ने कार्यकाल पूरा नहीं किया? क्या ये जनमत से खिलवाड़ है? आखिर जनता के सवालों का क्या होगा? क्या सियासत में जनता पीछे छूटी? इन्हीं तमाम पहलुओं को लेकर, सवालों को लेकर बात करने के लिए खास मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं। वरिष्ठ पत्रकार संजय सिंह जी स्टूडियो मौजूद हैं। संजय जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है Sansad TV पर। साथ ही वरिष्ठ पत्रकार रामनारायण श्रीवास्तव जी हमारे साथ हैं। रामनारायण जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। और हम बात करेंगे प्रोफेसर ए के वर्मा जी से, जो निदेशक हैं centre for the study of society and politics Kanpur से। आपका भी स्वागत है ए के वर्मा जी। आ, लेकिन शुरुआत में संजय जी आपसे करूंगा। बिहार की राजनीति, एक बार फिर पलटी मार राजनीति अगर मैं कहूं, क्योंकि जिस तरह से पलटी मार राजनीति मुख्यमंत्री पद पे होती आई है वो देश की जनता भी देख रही है, बिहार की जनता भी देख रही है। आखिर क्यों, कौन जिम्मेदार है, क्या वजह है इसके पीछे?
दो बातें हैं मनोज जी। पहला तो जो जनमत की आप बात कर रहे थे कि ये जनमत एक गठबंधन को मिला था, मेरा ये मानना है कि वो जनमत जो था 2020 में, वो nitish kumar को जनमत नहीं मिला था।
जी।
nitish kumar को लोगों ने हराया था। बीजेपी अपने कंधे पे nitish kumar को ढो करके मुख्यमंत्री बनाई थी, क्योंकि अगर आप देखेंगे nitish kumar के लॉसेज कितने थे, वो लॉसेज काउंट नहीं कर पाए। nitish kumar को 43 सीटें मिली, बीजेपी को 75-77 सीटें मिलकर के सबसे बड़ी पार्टी हुई। लेकिन उन्होंने चूंकि पहले कहा था कि हम nitish kumar को मुख्यमंत्री बनाएंगे और एक आक्रोश था nitish kumar के प्रति लेकिन बहरहाल वो एक बात है, अगर बीजेपी उन्हें मुख्यमंत्री अपने गठबंधन का बनाना चाहती थी, बनाई, तो खामियाजा आज भुगते हैं वो।
जी,
दूसरी चीज़ है कि आप एक कह रहे थे कि पलटू राम और जो पलटने की बात है, देखिए पलटने की बात nitish kumar के साथ है।
जी।
आया राम गया राम की कहानी एक हरियाणा से एक समय में शुरू हुई थी और यहाँ पे एक पलटू राम, मतलब nitish kumar के साथ ये चीज़ चिपक गई है।
जी,
ये पांचवी बार है जब मतलब इस तरह से वो कर रहे हैं। दूसरी चीज़ आप देखेंगे, nitish kumar जिसके अध्यक्ष जो पार्टी के उनके हुए हैं, उन्होंने उस अध्यक्ष को खुद ही तिरस्कार किया, वो शरद पवार हों, जॉर्ज फर्नांडिस हों, और अब आरसीपी सिंह का जो हश्र हुआ। nitish kumar मतलब इस तरह से जो लोगों के बीच में विश्वसनीयता थी, वो विश्वसनीयता 2020 में ही खो चुके थे।
जी,
अब एक बात ये निकल करके आ रही है कि प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार होंगे विपक्ष की तरफ से, बहुत अच्छी बात है, कोई सामने तो आया कम से कम, कोई वो बनना तो चाहता है। इस बीच में नुकसान किसका है? नुकसान तो बिहार के लोगों का है ना, जिन्होंने भरोसा किया nitish कुमार पे।
जी,
दूसरी चीज़ है कि आरजेडी का शासनकाल एक निश्चित चीज़ को लोगों के बीच में एक इम्प्रेशन है आरजेडी के बारे में। आज भी देखिए जब ये सारा घटनाक्रम हुआ है तो वहाँ सबसे ज़्यादा एक्टिव कौन थे? आरजेडी के कार्यकर्ता। एक और चीज़ बहुत रिमार्केबल है जो मैं, मुझे 30 सेकंड आप दीजिए, कि आज nitish kumar राज्यपाल के पास जाने के बाद, इस्तीफा सौंपने के बाद, अपना दावा पेश करने के बाद गए वो तेजस्वी यादव से मिलने और राबड़ी देवी से मिलने।
जी,
हमने आज तक कोई तस्वीर या ऐसा नहीं देखा कि nitish kumar छोटी पार्टी थे, बहुत बुरी तरह जनता ने उन्हें नकार दिया था, बीजेपी ने उन्हें बनाया तो किसी के घर उसके बाद गए हों, ऐसा नहीं हुआ।
वो nitish kumar तेजस्वी के घर गए, तेजस्वी उनसे उम्र में छोटे हैं, बाकी चीज़ें छोटे हैं, राबड़ी देवी तमाम तरह के बातें उनके बारे में कह चुकी हैं।
जी।
ये जाना ये बताता है कि सत्ता का की जो कमान है, nitish kumar जो बीजेपी के तरह साथ जो डील करते थे कि एक ओबीडियंट छोटा भाई, वो यहाँ पे नहीं चलेगा।
जी जी चलिए रामनारायण जी, आप बीजेपी लंबे समय से कवर कर रहे हैं। बीजेपी की जो गठबंधन राजनीति रही है क्षेत्रीय दलों के साथ, उसको भी आपने बहुत करीब से देखा है, क्योंकि एक सवाल nitish kumar जी की तरफ से, उनके समर्थकों की तरफ से यह भी है कि बीजेपी ने गठबंधन धर्म नहीं निभाया। कहां चूक हो गई? बीजेपी बार बार nitish kumar को मुख्यमंत्री बनाती है और हर बार nitish kumar इसी तरह की बात करके बीजेपी का साथ छोड़ देते हैं। बीजेपी के स्तर पे क्या ऐसी गतिविधियां हुई या राजनीतिक घटनाक्रम घटा?
देखिए, जहाँ तक बात गठबंधन धर्म की है तो इस गठबंधन धर्म को किसने निभाया? भाजपा ने नहीं, बल्कि nitish kumar ने नहीं निभाया। इसके पहले हमने देखा था महाराष्ट्र में भी गठबंधन धर्म को किसने निभाया था? भाजपा ने नहीं, शिवसेना ने निभाया था। तो बीजेपी ने हमेशा ही गठबंधन बनाया, गठबंधन धर्म का पालन किया, उसे निभाया। लेकिन उसके साथ जो दल जुड़े, उन्होंने अपने राजनीतिक स्वार्थ के लिए या फैसले लिए तो वो गठबंधन टूटा है। हमने देखा है कि वाजपेयी सरकार में सबसे बड़ा गठबंधन सत्ता में था, वो चला, गठबंधन निभाया गया था। मोदी जी आए, मोदी ने जिन दलों से गठबंधन किया, आपने देखा हो जम्मू कश्मीर से लेकर के महाराष्ट्र से लेकर के आप बिहार तक में सारे गठबंधन बनाया गया और चलाए गए। लेकिन वही nitish kumar आज गठबंधन धर्म पर सवाल खड़े नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो खुद छोड़ के गए हैं।
जी।
nitish kumar का ये पहला मौका नहीं है। पहले भी जब वो नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ उनको दिक्कत थी, समस्याएं थी, तो भाजपा छोड़ के, गठबंधन छोड़ के गए थे। लेकिन जब उन्होंने, और किसके साथ गए थे, जिसके खिलाफ वो सत्ता में आए थे, जिस जंगल राज का मुद्दा उठा के लाए थे, उसके खिलाफ साथ में गए थे। बाद में फिर उन्हीं के सत्ता में रहे और फिर उनको दिक्कत हुई उन्हीं लोगों से, उसी आरजेडी से, तो फिर लौट के भाजपा के पास आए कि नहीं हमें तो आपके साथ ही रहना है, फिर सत्ता में आए। अब फिर उन्होंने लगा कि भाजपा साथ नहीं, हमको वापस नहीं जाना। तो ये तो nitish kumar ने ही अपने आप को डिस्क्रेडिट किया है, अपनी छवि को उन्होंने कम किया है।
जी।
उनका एक जो स्थान था भारतीय राजनीति में, उनका एक स्टेटमेंट सब थी, वो भी कमज़ोर की है। और ये केवल nitish kumar नहीं, पूरे भारतीय राजनीति के लिए भी एक बड़ा झटका है कि अगर इसी तरह से राजनीतिक गठबंधन बनाए जाएंगे और गठबंधन धर्म को निभाया जाएगा तो गठबंधन की राजनीति भी फ्लॉप होगी।
जी आ, बिल्कुल रामनारायण जी, जो आपने बात कही कि ये एक बड़ा सवाल देश की सियासत के लिए है, आम जनता के साथ है, क्योंकि जनता जनादेश देती है, गठबंधन को देती है, किसी मुख्यमंत्री को देती है, जनप्रतिनिधि को देती है, लेकिन जनादेश के बाद, सरकार बनने के बाद, गठबंधन के बाद जो कुछ होता है वो जनता के सामने एक सवाल बन के खड़ा हो जाता है कि क्या जनता के साथ ये खिलवाड़ है, जनमत के साथ खिलवाड़ है? क्या जनता पीछे छूट रही है? ए के वर्मा जी, मैं आपसे ये जानना चाहता हूं, सवाल केवल बिहार का नहीं है, महाराष्ट्र में जो कुछ हुआ या देश के दूसरे हिस्सों राज्यों में जो कुछ होता है, क्या जो गठ राजनीति हो रही है उसमें क्या जनता पीछे छूट रही है? जनता जनादेश किसी को दे रही है, सरकार कोई बनाता है, बाद में मुख्यमंत्री पलट जाता है, सरकार किसी की बन जाती है।
<clears throat> देखिए, ये तो लोकतंत्र का तकाजा है, लोकतंत्र का ये खेल है, इसमें हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं और एक मूक दर्शक की भूमिका में जनता आ जाती है। जनता को इस बात का बहुत अफसोस है।
जी।
लेकिन nitish kumar के साथ जो बात हुई है वो मुझे लगता है कि उसके बड़े कुछ दूरगामी और कुछ वर्तमान भी पहलू हैं।
जी।
पहली चीज, क्योंकि nitish kumar के स्टेटस को में तो कोई फर्क पड़ा नहीं, वो पहले भी मुख्यमंत्री थे, अभी भी मुख्यमंत्री बने रहेंगे।
जी।
और अच्छा खासा अगर सारे लोग अलाइन हो जाते हैं <clears throat> जैसा कि लग रहा है, तो फिर जाहिर है कि भाजपा <laughs> सतहत्तर सीटें लेके कुछ नहीं कर सकती दो सौ तैंतालीस के बहुमत में। तो जाहिर है कि उनके पद पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। लेकिन प्रश्न ये उठता है कि अचानक उनको ये ऐसा करना क्यों पड़ा?
जी।
इसके मुझे दो तीन चीजें समझ में आती हैं। पहली चीज तो मुझे ये समझ में आती है कि शायद भाजपा को ये भी लग रहा था कि एक जूनियर पार्टनर को बराबर वो पंद्रह सत्रह साल से जो है वो चीफ मिनिस्टर बनाए पड़े हैं, और जबकि उनका भी जो आरजेडी के लगभग बराबर ही सीटें उनको भी मिली हुई हैं बिहार में, तो उनको लगता था कि अब क्यों ना आगामी जो लोकसभा चुनाव है या विधानसभा चुनाव है, क्या उसमें भाजपा का कोई मुख्यमंत्री हो सकता है। मुझे लगता है कि इसके पीछे की रणनीतियां काम कर रही थी, पहली चीज। और इसकी सुगबुगाहट संभवतः जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि आ, कुछ समय से मिल रही थी आरजेडी को भी और जेडीयू को, तो उनका साथ आना लाजमी था।
जी।
दूसरी चीज कि जो महाराष्ट्र में हुआ, कि जिस तरीके की राजनीति महाराष्ट्र में हुई कि जो पार्टी जिन मुद्दों को लेके चली थी, क्या उन मुद्दों को वास्तव में आप लागू कर पा रहे हैं? और बिहार में थोड़ा सा डिफरेंट मॉडल है, क्योंकि बिहार में बहुत लंबे समय तक नीतीश जी का शासन चला है, और जिस प्रकार से बिहार के लोग लोगों से जब बात करिए तो जितनी राहत की सांस उन्होंने महसूस की थी nitish kumar के द्वारा, जब वो nitish kumar पहली बार चीफ मिनिस्टर बने थे तो मुझे अच्छी तरह से याद है कि उन्होंने वहां के एडमिनिस्ट्रेशन को यही आदेश दिया था कि सात दिन के अंदर या तो अपराधी जेल में होने चाहिए या बिहार के बाहर होने चाहिए। और उसके बाद से ये वास्तविकता है कि जिस तरीके से बिहार का लॉ एंड ऑर्डर का परिदृश्य बदला है, उससे बिहार के लोगों को बड़ी राहत मिली है, और इसीलिए संभवतः विधानसभा चुनावों में बार बार वो नीतीश जी को एक मुख्यमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं, इसके बावजूद कि भाजपा जो है, और भाजपा ने इस चीज को समझा है।
जी।
लेकिन अब जब उन्होंने ये अलाइनमेंट तोड़ा है और पुनः जाके उन्हीं लोगों के साथ गठबंधन करने की कोशिश किया है जिनकी शासन में जनता लॉ एंड ऑर्डर से काफी त्रस्त थी। तो मुझे लगता है कि ये बहुत बड़ा रिस्क nitish kumar ने लिया है, इससे उनकी छवि भी खराब हो सकती है और आगे आने वाले जो लोकसभा और विधानसभा के चुनाव हैं उससे उसके परिणाम भी उनके पक्ष में प्रभावित हो सकते हैं, मतलब अर्थात उनके विरुद्ध जा सकते हैं।
जी आ, मैं समझूंगा आपसे इस राजनीति को भी, लेकिन संजय सिंह जी मैं आपसे समझना चाहता हूं, ठीक है nitish kumar जी की अपनी राजनीति रही होगी, अपनी कुछ बातें उनकी रही होंगी गठबंधन में, आ, लेकिन एक सवाल जो यहाँ पर उठता है कि हर बार विधानसभा चुनाव में nitish kumar जी को सीटें कम मिलती हैं, या तो बीजेपी उनको मुख्यमंत्री बनाती है या आरजेडी उनको मुख्यमंत्री बनाती है। nitish kumar क्यों जरूरी हैं बीजेपी या आरजेडी के लिए? कम सीटों के बाद भी अगर nitish kumar हर बार मुख्यमंत्री बन जाते हैं तो कोई ना कोई उनके पास राजनीति का ऐसा गुण है।
ये आपने बड़ा सही सवाल पूछा है कि क्यों बन जाते हैं। भाजपा उन्हें हमेशा प्रमोट करती आई एट द कॉस्ट ऑफ अपनी पार्टी के ऊपर। केंद्र में जब वो पहले रेल मंत्री बनाए गए, कृषि मंत्री बनाए गए, सरफेस ट्रांसपोर्ट मंत्री बनाए गए, और बिहार में जब 2005 का चुनाव हो रहा था उस समय जदयू से पूछे बगैर nitish kumar को अपना चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट की घोषणा हुई थी, जो एल के आडवाणी और अरुण जेटली और प्रमोद महाजन ये लोग मिलकर के डिसाइड की और घोषणा हो गई। अब सवाल यह है कि क्या वो इतने अपरिहार्य हैं? जब आरजेडी के साथ गठबंधन उनका हुआ तो उस समय लालू यादव सीधे सत्ता में नहीं आ सकते थे क्योंकि उनके ऊपर केसेस थी, सजा याफ्ता थे, बीच में बेल पे छूट करके आए थे। उस बीच में तेजस्वी यादव को ग्रूम करना था। आज इसीलिए nitish kumar अलग हुए कि मुख्यमंत्री वो थे, लेकिन पैरेलल मुख्यमंत्री 2013 से 17 के कार्यकाल में और भी लोग थे, इसीलिए 17 में फिर वो वापस आए। मतलब 15 में जो सरकार बनी, 15 से 17 दो साल के अंदर वो वापस आए बीजेपी में। बीजेपी की एक अलग मजबूरी है जो बीजेपी के कार्यकर्ता भी वहां नहीं समझ पाते, या आम लोग जो समर्थक हैं बिहार में एनडीए के, वो नहीं समझ पाते कि nitish kumar ऐसी कौन सी मजबूरी है जिसके कारण आप अपने नेतृत्व को आगे नहीं आने दे रहे हैं, अपना नेतृत्व को आगे लेकर के नहीं आ रहे हैं।
जी।
क्योंकि पिछला जब चुनाव हुआ तो nitish kumar का स्ट्राइक रेट वन थर्ड का मतलब है, बीजेपी का स्ट्राइक रेट लगभग 80 परसेंट का वो है और लगातार है, वो कंसिस्टेंट है। और अगर आप देखेंगे तो जिस समय कोविड का हुआ था, बगल में उत्तर प्रदेश में जिस तरह का मैनेजमेंट हुआ था कोविड की व्यवस्था को लेकर के, बिहार में लोग बहुत नाराज़ थे, लेकिन ये मोदी के कारण ये चीज़ें हुई और बहुत सारी चीज़ 24 को ध्यान में रख करके हो रही है कि वहाँ जो ये गठबंधन बनेगा।
जी
अब 24 में एक मॉडल बिहार का भी है, यूपी का भी है, जिस समय अखिलेश यादव और मायावती मिलकर के साथ आए, जो लगा कि एक बड़ा राजनीतिक भूचाल, इससे बड़ा भूचाल नहीं हो सकता है, तो यूपी के नतीजे और 2019 के नतीजे आपके सामने हैं।
तो इसलिए मैं टिप्पणी नहीं करूंगा कि 19 में क्या होने वाला है, लेकिन बिहार के लिए वो एक द्योतक है जो लोग साथ मिलकर के आए। अब nitish kumar की विश्वसनीयता इतनी कम थी, उसके बावजूद बहुत सारे लोगों में रोष है, क्योंकि nitish kumar सुशासन बाबू केवल फर्स्ट टर्म में रहे, उसके बाद वो पलटू राम, कुर्सी कुमार, तमाम अनेक नामों से जाने जाने लगे। सुशासन बाबू है वो अब आप किसी से जाकर के पूछिए। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि 20 के चुनाव में लोगों ने एक्चुअली nitish kumar को पनिश करना चाहा था। वोट ब्लेम का ठीकरा फोड़ रहे हैं चिराग पासवान पे, लेकिन चिराग पासवान अगर आपको हरा देते हैं तो आपकी फिर लोकप्रियता कहाँ है कि एक चिराग पासवान अगर आपको हराने के लिए सक्षम है तो फिर
जी। जी, सवाल तो nitish kumar जी के भी हैं कि बीजेपी को लेकर सवाल तो nitish kumar जी के तमाम उठते हैं, लेकिन मैं ये रामनारायण जी समझना चाह रहा हूं कि ये मौका, ये टाइमिंग जो है जिसमें nitish kumar जी ने या ये स्टेप लिया, गठबंधन को उनकी तरफ से तोड़ा गया, या बीजेपी की तरफ से कोई ऐसी बातें हुई, क्या ये 24 की एक तरह से पटकथा लिखी जा रही है? क्योंकि बिहार में एक महागठबंधन जिसमें आज की तारीख में बीजेपी एक अलग थलग नजर आ रही है, बाकी सभी दल एक साथ आ गए हैं, क्या ये 24 की पटकथा बिहार से शुरू हो रही है? क्या इसके पीछे राजनीति है?
देखिए मनोज जी, क्या है कि हर चुनाव की एक अपनी अलग तासीर होती है। जो भी चुनाव आएगा 24 में उसकी एक अलग पटकथा होगी, पिछले चुनाव से भिन्न होगी, राजनीतिक गठजोड़ अलग होंगे, दलों की भूमिकाएं अलग होंगी, मुद्दे भी अलग होंगे। nitish kumar का अभी का जो फैसला है उसमें उनके अपने कई कारण हो सकते हैं, भाजपा के भी अपनी कई समस्याएं हो सकती हैं, अपनी कई रणनीति हो सकती हो सकती है।
जी।
तात्कालिक रूप से देखा जाए तो nitish kumar और भाजपा के साथ दोबारा जब आए थे कोई स्वाभाविक रूप से नहीं आते। भाजपा में बड़ा विरोध था और nitish kumar ने भले एक सत्ता की एक लालच था उनका, क्योंकि वो आरजेडी से मुक्ति चाहते थे, वो आए थे। लेकिन जब 2000 पिछली बार चुनाव हुआ, 2020 का विधानसभा चुनाव हुआ, उस समय ही ये पटकथा लिखी जा चुकी थी कि nitish kumar बहुत दिन तक भाजपा के साथ नहीं रहेंगे। जिस तरह से चिराग पासवान को लेकर मुद्दा उठा हो या बाद में जब सरकार का गठन हुआ हो, सुशील मोदी दिल्ली आ गए, वहाँ पर नए भाजपा ने नए नेतृत्व को उभारा, विधानसभा अध्यक्ष के साथ nitish kumar का जो टकराव चला है, और बीच में अभी जब भी कई बार nitish kumar ने जिस तरह से दिल्ली के केंद्र सरकार की बैठकों में हिस्सेदारी नहीं की, उससे लगा nitish kumar कहीं ना कहीं भाजपा से दूर जाना चाह रहे हैं। और nitish kumar का ये इतिहास रहा, पहली बार नहीं हुआ, वो हमेशा बहुत देर दिन तक एक जगह नहीं टिकते हैं और वो बदलते रहते हैं।
जी।
हालांकि उनका एक, एक किस्मत की बात होती है कि वो बार बार मुख्यमंत्री बन जाते हैं, नहीं जीतते हैं तो ही बनते हैं, जनादेश खिलाफ जाता है तो भी बनते हैं, पक्ष में जाता है तब तो बनते ही हैं। ये अलग आदमी की अलग अलग उस समय की परिस्थितियों पर निर्भर करता है। और भाजपा का ये रहा कि भाजपा ने कई बार ऐसे नेताओं को अपने कंधे पर बिठाया और आगे बढ़ाया जिन्होंने बाद में उसकी पीठ में छुरा घोंपा है, और भाजपा इसकी आदि नई बात नहीं है।
जी।
तो भाजपा को एक बार फिर से झटका, भाजपा को सोचना पड़ेगा कि जिन राज्यों में वो छोटे भाई की भूमिका निभा रही है उसमें बड़ा भाई कब बनेगी। महाराष्ट्र में उसने इसको काम को कर लिया है, लेकिन अभी बिहार में उसे ये काम करना है, पंजाब में भी उसने इससे अलग किया, और भी कई राज्य हैं जहां भाजपा को अपनी अब वो छवि बनानी पड़ेगी, जबकि भाजपा अब पैन इंडिया पार्टी बन गई है।
मतलब नॉर्थ ईस्ट से लेकर के और गुजरात तक और नीचे कर्नाटक से लेकर कश्मीर तक सत्ता में आ चुकी, तो भाजपा को अब नए सिरे से अपने आप को देखना पड़ेगा।
जी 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 आ, बिल्कुल देखना पड़ेगा कि आगे बीजेपी की रणनीति क्या आ, रहती है। लेकिन ए के कुमार जी, एक सवाल जो बिहार की जनता से के बीच से निकल के बार बार आता है और यह सवाल बिहार की राजनीति में चर्चा में रहता है, चाहे सरकार किसी की रही हो, मुख्यमंत्री कोई रहा हो, कि एक आरजेडी के शासन में कानून व्यवस्था का सवाल, दूसरा लालू यादव जी के ऊपर भ्रष्टाचार के मामले, और nitish kumar जी भी खुद इस बात को उठाते रहे हैं और ये जनता भी पूछती रही है, चाहे बात कानून व्यवस्था की हो या बिहार में भ्रष्टाचार की रही हो, इन मुद्दों को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, बिहार के लिए भ्रष्टाचार और कानून का मुद्दा, जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि ये बहुत ही अहम मुद्दा है और ये मुद्दा मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि nitish kumar ने एक, एक ऐसी छवि प्राप्त करने के बाद अचानक उनको कौन सी ऐसी आवश्यकता पड़ गई, उनके मन में क्या कोई बहुत दहशत थी? और चूंकि वो बहुत लंबे समय तक बिहार के मुख्यमंत्री रह चुके हैं तो मुझे नहीं लगता कि अब उनको बिहार की मुख्यमंत्री की कुर्सी से बहुत ज्यादा आकर्षण होगा। संभवतः उनको राष्ट्रीय राजनीति की तरफ देखना चाहिए था। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि जो वर्तमान परिदृश्य बदला है, nitish kumar जी के जो कदम हुए हैं, उसमें जैसा कि आपने कहा कि क्या दो हज़ार बाईस, दो हज़ार चौबीस की पटकथा लिखी जा रही है, मुझे लगता है कि ये दो हज़ार चौबीस की पटकथा नहीं, ये दो हज़ार पच्चीस की विधानसभा की पटकथा लिखी जा रही है। और उसका कारण ये है कि जैसा कि हम लोगों ने सुना है और अखबारों में पढ़ा है कि भारतीय जनता पार्टी 200 सीटों पे विधानसभा में अपनी तैयारी तेज करने की कोशिश कर रही है और 43 सीटें वो जेडीयू के लिए छोड़ना चाहती है।
जी।
तो ये लोक, क्योंकि लोकसभा में तो हम लोगों ने पहले भी देखा है कि लोकसभा में बिहार की जनता का जो अप्रोच है, एटीट्यूड है, वो बिल्कुल स्पष्ट है कि नेशनल गवर्नमेंट के लिए, उसके लिए उसके पास मोदी से अच्छा कोई विकल्प नहीं है। वो भी ये समझती है कि नेशनल गवर्नमेंट में हमें जो है आर जेडीयू या आरजेडी का कोई उतना दखल नहीं समझ में आता है, इसलिए वो बहुत गंभीरता से बीजेपी को उसमें समर्थन देती है। तो बात लोकसभा की नहीं है, बात उसके बाद की पटकथा की है।
जी
और इसीलिए संभवतः ये nitish kumar को बहुत नागवार गुजरा कि इस प्रकार से बीजेपी अगर 200 सीटों की तैयारी कर रही है तो फिर उनके लिए 2025 में कुछ बचता नहीं है, और इसीलिए संभवतः वो सारे दलों को साथ लेके आ रहे हैं।
जी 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 खैर ये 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 तो मुझे कोई वजह नहीं लगती कि अगर बीजेपी अपनी तैयारी बिहार में मजबूती के लिए कर रही है और कोई दल इस बात पर नाराज हो जाए तो ये मुझे कोई खास वजह इसकी नजर नहीं आती। लेकिन बहरहाल राजनीति है, हर किसी का अपना दृष्टिकोण होता है। लेकिन संजय जी, आखिरी सवाल आपसे, क्या ये जो कठ जो गठबंधन हुआ है बिहार में, जो एक तरह से राजनीति उभर के सामने आई है बिहार की, इसका कुछ राष्ट्रीय राजनीति पे असर आप देखते हैं?
नहीं, राष्ट्रीय राजनीति पे तो असर यही होगा कि nitish kumar प्रधानमंत्री के शायद कैंडिडेट बन जाएं ऑपोजिशन के रैंक से। बहुत सारे लोग जो लेफ्ट लिबरल हैं, कांग्रेसी, उनकी चाहत पहले भी रही थी। जिस समय एक समय में आपको याद होगा जब वो अलग हुए थे बीजेपी से, जब नरेंद्र मोदी प्राइम मिनिस्ट्रियल कैंडिडेट हुए थे 2013 में, तो उस समय बहुत सारे लोगों की चाहत थी कि nitish kumar के अंदर वो पोटेंशियल है कि नरेंद्र मोदी के सामने वो खड़े होकर के वो चुनाव लड़ सकते हैं।
जी,
तो पार्लियामेंट्री इलेक्शन है, लेकिन ये है कि उनके सामने किसी तरह का nitish kumar की ये ख्वाहिश जरूर अब लगता है ऐसा कि है कि एक बार कम से कम वो प्राइम मिनिस्ट्रियल कैंडिडेट प्रोजेक्ट हो जाए।
जी,
जैसे यशवंत सिन्हा प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट तो हमेशा कहे जाएंगे, Margaret Alva vice presidential candidate हमेशा कही जाएंगे। तो इस तरह की एक, और कांग्रेस ये कहा जा रहा है कि सोनिया गांधी से उनकी जो बातचीत हुई इस बारे में हुई, तो एक ये संभावना है कि जब कम 2014 24 इलेक्शन nitish kumar शायद राष्ट्रीय राजनीति की तरफ देखें, उसके बाद क्या होगा?
जी
क्योंकि देखिए, मैं इसीलिए कह रहा हूं कि वो जो सत्ता की बागडोर है उसमें काफ़ी बड़ी छोटे ओबीडियंट छोटे भाई वो आरजेडी नहीं होने जा रही। आरजेडी सत्ता में हिस्सेदारी बढ़ करके होगी।
जी, एक ये, ये देखने वाली बात होगी संजय जी कि आरजेडी और जेडीयू का आगे जो रिश्ते हैं वो कैसे चलते हैं, गठबंधन कैसे आगे बढ़ता है।
और
24 तो अभी दूर है और वैसे भी विपक्ष में प्रधानमंत्री को लेकर भी तमाम तरह के सवाल उठते रहते हैं। विपक्ष की ओर से कौन उम्मीदवार हो, इसको लेकर अक्सर सवाल उठते हैं, कई नाम सामने आते हैं, तो ये भी देखने वाली बात होगी। लेकिन आप तीनों ने इस चर्चा में भाग लिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो आज हमारे इस कार्यक्रम में इतना ही, मुझे दीजिए आज्ञा, नमस्कार।